नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए। साथ ही वीडियो से संबंधित कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं 6 अक्टूबर 2018 से 11 अक्टूबर 2018 के बीच छः दिनों का समय है और इस समय दो दो राजयोग बन रहे हैं। पहला अखंड साम्राज्य राजयोग और दूसरा केंद्र त्रिकोण योग। यानी इस दिन किया गया सारा कार्य पूरा होगा, कोई भी नए कार्य की स्टार्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ इस दिन जो बच्चे आएंगे वो बहुत ही लकी होंगे। अब इसके मतलब ये नहीं है कि इन छः दिनों में आप कभी भी ले आएँ, इसमें भी समय होगा। मेष राशि, कर्क राशि, तुला राशि और मकर राशि, ये चार राशि ऐसी रहेगी जिस समय बच्चे जन्म जो लेंगे या आप कोई नाम नया कार्य स्टार्ट करते हैं वो तरक्की पाएगा और जो बच्चे जन्म लेंगे वो उच्च पद को प्राप्त होंगे, सुखी जीवन रहेगा उनका और दुनिया के सारे ऐश्वर्य को भोगेंगे। ऐसा हम नहीं कह रहे कि बाकी राशियां खराब है, लेकिन हम सिर्फ इस समय जन्म लेने की बात कर रहे हैं और भी हम आपको जानकारी राशि के थ्रू देंगे, साथ ही लास्ट में भी आपको जानकारी देंगे, तो आप देखते रहिए। दोस्तों, वैसे तो यह योग साल में पाँच से छः दिन ही बनता है और इस समय जो बच्चे पैदा होते हैं वो राजा होते हैं। जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया, उच्च पद प्राप्त होता है, राजा के समान होते हैं। अगर आप माँ बनने वाले हैं, आपके कोई रिश्तेदार हैं, आपके घर में कोई है, तो इन छः से ग्यारह अक्टूबर के बीच शुभ सब समय, जैसे हमने आपको बतलाया, एक मेष राशि, कर्क राशि, तुला राशि और मकर राशि, आप पंडित जी से अच्छे से समय दिखवा लें और फिर इस समय अगर आप बच्चों को ले आते हैं तो फिर आपके कहने ही क्या है, आपका भी जीवन सफल हो जाएगा और आपके बच्चे तो भाग्यशाली होंगे ही। ये अखंड राजयोग उनको प्राप्त होगा। अखंड राजयोग बनता कैसे है और इन छः दिनों में जो बच्चा पैदा हो गए उनको कैसे लाभ मिलेगा, आइए हम बतलाते हैं। जिनकी कुंडली में गोचर में यह बन रहा है और राजयोग कोई बना हुआ है या केंद्र त्रिकोण राजयोग कोई भी बना हुआ है और उसी राजयोग में यह अखंड साम्राज्य राजयोग भी जुड़ जाता है या फिर जुड़ जाए तो देखना आपके लिए इन छः दिनों में बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा। या अखंड साम्राज्य योग कैसे बनता है? कोई ग्रह दसमेश हो, लग्नेश हो, द्वितीयेश हो, धनेश हो, इनमें से कोई भी एक लग्न में हो या लग्न से केंद्र स्थानों में हो और बृहस्पति भी केंद्र स्थानों में हो, क्योंकि धन देने वाला तो बृहस्पति ही होता है, राजनीति में ऊंचाइयां भी बृहस्पति देता है, तो यह योग बनता है। लग्नेश, धनेश, दसमेश, पैसा, मान सम्मान, करियर और ऊंचाई। कोई एक ग्रह लग्न में केंद्र में बैठा हो और केंद्र से बृहस्पति भी बैठा हो तो यह योग बन। बात करते हैं तुला राशि वालों की। आपकी राशि का स्वामी स्वयं अपने घर में बैठा है, राशि का स्वामी केंद्र में बैठा है, लग्न का स्वामी लग्न में बैठा है, द्वितीय मंगल चौथे भाव में बैठा हुआ है। अखंड साम्राज्य योग आपके लाइफ में चार चांद लगाने के लिए तैयार है, यानी कि आपको वो सब कुछ मिलेगा जैसा कि हमने पहले भी बताया।
आप राजा के समान ज़िंदगी जिएंगे। इस समय आप जो भी नए कार्य करेंगे वो बहुत अच्छे रहेंगे। इस समय जन्म लेने वाला बच्चा बहुत तरक्की करेगा लाइफ में, ऊंचे पद को प्राप्त होगा, यानी कि ज़िंदगी में कभी भी किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं रह जाएगी। तो दोस्तों ये थी तुला राशि का हाल। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि का। वृश्चिक राशि के अंदर यह अखंड साम्राज्य योग तो नहीं बन रहा है, लेकिन परिस्थितियाँ ऐसी बन रही है कि आप यात्रा करेंगे और ढेर सारी यात्राएं करेंगे, देश विदेश की यात्रा करेंगे। साथ ही अगर आपकी रुचि ज्योतिष विद्या में नहीं है तो भी आप इंटरेस्ट रखने लगेंगे। धर्म में आपकी आस्था बनी रहेगी, इसलिए वृश्चिक राशि में भी बच्चा आपको नहीं लाना है, क्योंकि ये कोई खास नहीं है, सिर्फ धार्मिक होके वरना बच्चा रह जाएगा। वैसे वृश्चिक राशि वालों के लिए भी ठीक ठाक है। आप हकीकत की बात कर रहे हैं, हम वो बच्चे की बात कर रहे थे कि इस समय आपके लिए अच्छा ही है, आप घूमने घूम फिर सकते हो, आपको भगवान में आस्था बनी रहेगी। तो कुल मिला जुला के आपके लिए ठीक ठाक समय है, लेकिन इस समय आपको बच्चे नहीं लाना है। इस समय मीन्स आप इस नक्षत्र में, इस राशि में मत लाइएगा। बात करते हैं धनु राशि की। बृहस्पति जो आपकी कुंडली में लाभ स्थान पर है और साथ में बैठा है, दसम भाव का स्वामी केंद्र त्रिकोण राजयोग बना रहा है और इस राजयोग के होने से विदेशों से लाभ होता है, लाभ मिलता है। व्यापारियों के लिए ये बहुत अच्छा समय है और इस समय आपको बहुत ही मुनाफा होने वाला है। साथ ही साथ आप सुख साधन के साधन भी, आप सामान भी इसमें आपको प्राप्त हो रहे हैं। आपको पत्नी से लाभ होगा। अगर आप पत्नी के थ्रू कोई कारोबार करते हैं या कुछ वैसा है तो धन संपत्ति घर वगैरह का आपको लाभ होने की योग है। अगर आप किसी चीज़ का इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं तो यहाँ पे अच्छे संकेत मिल रहे हैं, संतान प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं और आप ऊंचाइयों को छुएंगे। अच्छी शिक्षा रहेगी। धन्यवाद। फिर।